आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जिस कंपनी के ऑपरेटिंग मार्जिन सिर्फ तीन परसेंट या चार परसेंट के आसपास ही है, फिर भी उस कंपनी को मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा valuation दे रखी थी, बहुत ही premium valuation पे ट्रेड करता था। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि मार्केट ने उसको क्यों हाई valuation दे के रखी थी, प्लस Moats क्या थे एंड competitive advantage क्या है उस कंपनी में जिसकी वजह से उसको premium valuation दिया गया था, प्लस प्रेजेंट सिनेरियो में उस कंपनी में ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से उस कंपनी का stock price काफ़ी करेक्ट हुआ। हे एवरीबॉडी, मैं हूं वर्षा, स्वागत है आपका Finology टिकर में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जिस कंपनी की मैं बात कर रही हूँ उस कंपनी का नाम है dixon technologies. अब यहाँ पर share price काफ़ी करेक्ट हुआ है, तो अब हम business model देखेंगे, then Moats देखेंगे, Financials देखेंगे एंड रीजंस फॉर करेक्शंस की बात करेंगे, प्लस हम valuation की बात करेंगे। अब Dixon technology actually electronic manufacturing service provider है, इसको समझते हैं। डिक्सन के दो segments हैं, that is OEM and ODM। अब यहाँ पर OEM का मतलब क्या होता है? That is original equipment manufacturer. मतलब क्या, जैसे एप्पल है, एप्पल के जो फ़ोन होते हैं वहाँ पर डिज़ाइन और टेक्नोलॉजी जो है वो एप्पल बनाता है, लेकिन यहाँ पर और भी चीज़ें होती है जैसे हार्डवेयर का काम होता है, then उसके बाद असेंबलिंग का काम होता है, फ़ोन को पूरा असेंबल करना होता है, उसको मैन्युफैक्चर करना होता है, ये काम एप्पल आउटसोर्स करता है। तो एप्पल एक OEM को आउटसोर्स करता है। एप्पल का OEM कौन है? फॉक्सकॉन। अब यहाँ पर अगर एप्पल बोलेगा अपने OEM को कि मैं डिज़ाइन करूँगा, मैं टेक्नोलॉजी बनाऊँगा, लेकिन मुझे ये असेंबली के झंझट में नहीं जाना है, आप मुझे इसको असेंबल करके दो, इसमें बेस्ट पार्ट्स यूज़ होंगे, वो आप डिसाइड करो सारे पार्ट्स एंड इसको मुझे असेंबल करके दो। तो यहाँ पर एप्पल ने क्या किया, एप्पल ने अपना कोर बिजनेस उसका क्या है, that is design and technology, Apple उसी पे ध्यान देगा, बाकी जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग है सब कुछ है वो एक OEM से करवाएगा। ठीक है, तो डिक्सन भी बहुत सारी कंपनीज के लिए बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को मैन्युफैक्चर करता है। डिज़ाइन उन ब्रांड्स की होती है, उन इलेक्ट्रॉनिक मैनु-, वो जो इलेक्ट्रॉनिक कंपनीज है उनकी होती है, टेक्नोलॉजी भी उनकी होती है, सिर्फ जो असेंबलिंग का काम है, मैन्युफैक्चरिंग का काम है वो डिक्सन करता है। ठीक है, ये हो गया OEM business. OEM में क्या होता है, टेक्नोलॉजी एंड डिज़ाइन जो, जो ब्रांड है वो देता है, सिर्फ यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग एंड असेंबलिंग ये OEM करता है। ठीक है, नेक्स्ट बिजनेस मतलब नेक्स्ट सेगमेंट is ODM।
अब यहाँ पर क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल माइक्रोमैक्स है, माइक्रोमैक्स डिक्सन को आके बोलेगा कि मुझे एक फ़ोन चाहिए, मुझे आप एक फ़ोन बना के दो। तो डिक्सन बोलेगा कि डिज़ाइन और टेक्नोलॉजी का क्या, माइक्रोमैक्स बोलेगा मुझे कुछ भी नहीं पता, मुझे एक फ़ोन चाहिए, डिज़ाइन भी आप तय करो, टेक्नोलॉजी भी आप देखो, मुझे ऐसा फ़ोन चाहिए जिसकी may be RAM four G B चाहिए और एक्स एक्स अपनी सारी डिटेल्स देगा या अपनी सारी रिक्वायरमेंट्स बताएगा, आप मुझे सिर्फ एक फ़ोन बना के दो। तो यहाँ पर डिक्सन माइक्रोमैक्स को बोलेगा मेरे पास, हम हम लोग भी रिसर्च करते हैं, आ, मेरे पास एक फ़ोन है जो हमने बनाया है, उसकी डिज़ाइन भी हमने की है, टेक्नोलॉजी भी अच्छी है, आपको जो भी रिक्वायरमेंट्स चाहिए वो सारी हमारी है, सब कुछ हमने एक फ़ोन बना के रखा है। तो ऐसे केस में माइक्रोमैक्स एक्चुअली डिक्सन से वो वही फ़ोन जो डिक्सन ने बनाया है वही फ़ोन माइक्रोमैक्स उससे लेगा और उससे बल्क में बनवाएगा और ब्रांड अपना डालेगा। यहाँ पर जैसे OEM के केस में एप्पल डिज़ाइन दे रहा था, टेक्नोलॉजी दे रहा था, ठीक है, और डिक्सन सिर्फ उसकी मैन्युफैक्चरिंग या असेंबलिंग कर रहा था। लेकिन इस केस में ODM के केस में डिक्सन सब कुछ कर रहा है, माइक्रोमैक्स ने सिर्फ उसको ऑर्डर दिया है, डिज़ाइन भी डिक्सन देखेगा, टेक्नोलॉजी भी डिक्सन देखेगा, मैन्युफैक्चरिंग भी डिक्सन देखेगा, सिर्फ ब्रांड किसका लगेगा, माइक्रोमैक्स का लगेगा। सो दिस इज ODM। तो अगर हम प्रोडक्ट्स देखें तो टेक्निकली डिक्सन वॉशिंग मशीन बनाता है, देन जो लाइटिंग हो गया आपका, देन मोबाइल फ़ोन्स हो गए, ठीक है, कंज्यूमर अप्लायंसेस में है। सो, यहाँ पर ऐसे केस में यहाँ पर डिक्सन कुछ कंपनीज के लिए एज एन OEM काम करता है, कुछ कंपनीज के लिए ODM में काम करता है। जैसे मतलब कुछ कंपनीज के लिए सिर्फ असेंबलिंग का काम करता है, मैन्युफैक्चरिंग का काम करता है, कुछ कंपनीज के लिए एज अ ODM काम करता है, मतलब वहाँ डिज़ाइनिंग भी हो गया आपका, टेक्नोलॉजी भी हो गया एंड मैन्युफैक्चरिंग भी हो गई। अब यहाँ पर अगर हम थोड़ा यूनिट इकोनॉमिक्स देखें तो यहाँ पर जो OEM कॉन्ट्रैक्ट्स है, ठीक है, वहाँ पर मार्जिन्स ओवरऑल अगर आप डिक्सन के मार्जिन्स देखोगे तो कम ही होते हैं, बिकॉज जो कंपनी है वो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में है और वहाँ पर margins are not at such good. लेकिन यहाँ पर जो OEM है वहाँ पर अगर आप देखोगे again margins are lesser as compare to ODM। क्यों? क्योंकि OEM में मुझे सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग करनी है बस, ODM में मेरी डिज़ाइन भी आएगी, टेक्नोलॉजी भी आएगी एंड मैन्युफैक्चरिंग भी आएगी। तो ऐसे केस में ODM में margins are higher as compare to OEM। इसका इफेक्ट एक्चुअली करंट नंबर्स में हुआ है जो हम देखेंगे आगे। प्लस यहाँ पर अगर आप देखोगे देन OEM में सपोज मान लो सैमसंग है, ठीक है, सैमसंग के लिए डिक्सन कौन हो गया, एक OEM हो गया, क्योंकि सैमसंग डिज़ाइन देगा, टेक्नोलॉजी देगा, सिर्फ असेंबलिंग का काम, मैन्युफैक्चरिंग का काम डिक्सन करेगा। सो, ऐसे केस में यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो फिक्स्ड प्राइस कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, मतलब अगर रॉ मटेरियल की प्राइस ऊपर गई इंक्रीज हुई तो ऐसे केस में डिक्सन को थो मतलब डिक्सन के पास एज सच प्राइसिंग पावर नहीं है। Dixon of course pass on तो करता है आगे, लेकिन वहाँ यहाँ पर लैग भी होता है। प्लस डिक्सन उतना अच्छे से जितने परसेंटेज से रॉ मटेरियल प्राइस बढ़े हैं, शायद उतने परसेंटेज से डिक्सन अपनी जो प्राइसिंग है वो नहीं बढ़ा पाएगा एटलीस्ट करंट सिचुएशन में। हो सकता है जब वो रिन्यूअल हो या आगे कुछ क्वार्टर्स के बाद वो प्राइसिंग बढ़ा दे, दैट इज़ उसमें लैग होता है, प्राइसिंग पास ऑन करने में लैग होता है। एक ये चीज़ हो गई। अगर हम पहले इनके Divisions की बात करें तो ये लोग कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में हैं, होम अप्लायंसेस में हैं, लाइटिंग सॉल्यूशंस में है, देन मोबाइल फ़ोन्स में है, देन आपका जो सिक्योरिटी सर्वेलेंस सिस्टम हो गया, then reverse logistic, medical electronics, set top box and IT hardware, ये सारे एक्चुअली इनके Divisions है। सो सिंपल इसमें जैसे आपको जो अगर मैं लाइटिंग सॉल्यूशन की बात करूँ फॉर एग्जांपल, सो यहाँ पर अ, अगर आप देखोगे एलईडी बल्ब्स ये लोग बनाते हैं, बैटन्स हो गया या इंडोर एलईडी ड्राइवर्स हो गया। देन इन केस अगर मैं इनके जो अ, दूसरे डिवीजन की बात करूँ, फॉर एग्जांपल मोबाइल फ़ोन्स हो गए, सो यहाँ पर अगेन ये जो स्मार्टफोन्स हो गए आपके, उसमें ये लोग काम करते हैं। यहाँ पे अब हम Moats की बात करते हैं, competitive advantage की बात करते हैं। सबसे पहली चीज़, क्यों किसी कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर के पास या OEM या ODMs के पास जाना चाहेंगे? सिंपल चीज़ है, एप्पल की अगर मैं बात करूँ तो एप्पल यही बोलेगा कि मुझे अपना ध्यान टेक्नोलॉजी और डिज़ाइनिंग में डालना है, ना कि मैं एकदम अगर मुझे असेंबलिंग करनी है, मुझे यू नो मैन्युफैक्चरिंग करनी है तो मुझे बहुत सारी फैक्ट्रीज लगानी पड़ेगी, केपेक्स करना पड़ेगा, बहुत सारा पैसा उस फैक्ट्री में लगाना पड़ेगा। इससे अच्छा मैं वही पैसा अपना जो डिज़ाइनिंग है या जो यू नो टेक्नोलॉजी है उसमें लगाऊँ और मैन्युफैक्चरिंग का काम, असेंबलिंग का काम मैं आउटसोर्स कर दूँ। तो आजकल आप देखोगे ऐसी बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो इनको नहीं चाहिए कि हम अब कैपिटल एक्सपेंडिचर करें और फैक्ट्रीज लगाएं, उस झंझट में नहीं जाना है, क्योंकि आपको जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, अपफ्रंट जो इन्वेस्टमेंट है वो बहुत ज़्यादा है। इसी वजह से ये सारे जो काम हैं ये आउटसोर्स किए जाते हैं। अब यहाँ पर डिक्सन की अगर मैं मोट की बात करूँ, competitive advantage की बात करूँ, तो सिंपल है। अगर आप देखोगे ये जो कंपनी है इनके मार्जिन्स देखो आप, वेफर थिन मार्जिन्स पे ये ऑपरेट करती है। अब यहाँ पर अगर कोई नया कॉम्पिटिटर फॉर दैट मैटर या कोई और एक कंपनी अगर इस इंडस्ट्री में एंटर होना चाहे तो पहले तो वो ये देखेगी कि इसके मार्जिन्स ही इतने कम हैं, ठीक है, वो कैसे इतने थिन मार्जिन्स पे ऑपरेट करेगी। प्लस डिक्सन इतने थिन मार्जिन्स पे इसलिए ऑपरेट कर पा रही है क्योंकि डिक्सन के पास स्केल पे काम है, इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल यहाँ पे आ गया। डिक्सन वॉल्यूम्स पे बहुत खेलता है, इसके वजह से ऑपरेटिंग लिवरेज का भी डिक्सन को फ़ायदा होता है। सो, यहाँ पर एक्चुअली दो चीज़ें हैं, क्योंकि इसके पास काफ़ी वॉल्यूम है, काफ़ी स्केल है, इसके वजह से ये जो थिन ऑपरेटिंग मार्जिन्स है ये उस पर ऑपरेट कर पाता है। वैसे ही अगर कोई नया कॉम्पिटिटर इस बिजनेस में आएगा तो उसको पहले तो अपफ्रंट बहुत सारी कैपिटल इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, प्लस उसको वो स्केल लानी पड़ेगी, ठीक है। स्केल जब तक स्केल नहीं आएगी इतने थिन मार्जिन्स पे वो काम कर ही नहीं पाएगा। और स्केल लाने के लिए यहाँ पर टेक्निकली एक बार स्केल तो आ गया, मतलब बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट सपोज मान लो उस नई कंपनी के पास आ भी गए, यहाँ पर एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज़ जो होती है ये बहुत मैटर करती है। ये सारे जो ब्रांडेड कंपनीज हैं, एप्पल हो गया या you know बहुत सारे जो दूसरे जैसे गोदरेज हो गया, एलजी हो गया, ये ये देखते हैं कि हम जिसको कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं फॉर असेंबलिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग, इनकी एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज़ कितनी अच्छी है। मान लो अगर कल एप्पल के पास एक नया OEM जाता है, एप्पल को बोलेगा कि मैं आपके लिए सारे ये मोबाइल फ़ोन्स बना दूंगा या असेंबलिंग कर दूंगा, क्या एप्पल तुरंत अपना कॉन्ट्रैक्ट उसको दे देगा? नहीं, क्योंकि यहाँ पे एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज़ बहुत मैटर करती है, डिलीवरीज बहुत मैटर करती है, राइट। तो यहाँ पर डिक्सन की एक एग्जीक्यूशन की एक हिस्ट्री रही है, ठीक है, डिलीवरी की एक हिस्ट्री रही है, जिसके वजह से इनके कॉन्ट्रैक्ट्स जो है, रादर इनके जो रिलेशनशिप्स है इन ब्रांड्स के साथ काफ़ी लॉन्ग टर्म रहे हैं, ठीक है। तो इसके वजह से यहाँ पर एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज़ के वजह से, यहाँ पर स्केल के वजह से डिक्सन एक्चुअली इतने थिन ऑपरेटिंग मार्जिन्स पे आ, काम कर पा रही है। नए कॉम्पिटिटर के लिए ये बहुत मुश्किल होगा। टेक्निकली इसको आप ऐसा समझ सकते हो, ये जो थिन ऑपरेटिंग मार्जिन्स है, ये जो कम ऑपरेटिंग मार्जिन्स है, this itself is a moat for this company. इतने कम ऑपरेटिंग मार्जिन्स देख के कोई भी कोई भी नया कॉम्पिटिटर इस इंडस्ट्री में या फॉर that matter इस बिजनेस में एंटर नहीं करना चाहेगा। यहाँ पर एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, डिक्सन काफ़ी कॉस्ट एफिशिएंट भी है। और डिक्सन अब यहाँ पर कैसा होता है कि मान लो डिक्सन ने कोई फैसिलिटी लगाई, ठीक है, और अब वहाँ पर उसी फैसिलिटी पे डिक्सन दूसरे दूसरे ब्रांड्स के लिए अपने उनके लिए प्रोडक्ट्स असेंबल करेगा, ठीक है। वहीं अगर मान लो सैमसंग है, सैमसंग ब्रांडिंग टेक्नोलॉजी तो कर रहा है, और अगर सैमसंग उसी अपनी फैक्ट्री लगाई और उसने मैन्युफैक्चरिंग भी स्टार्ट कर ली, तो क्या सैमसंग उतना कॉस्ट एफिशिएंटली मैन्युफैक्चर कर पाएगा जितना डिक्सन कर रहा है? नहीं। क्यों? क्योंकि डिक्सन के पास अलग अलग ब्रांड्स है, बहुत वॉल्यूम है, और डिक्सन उसी फैसिलिटी में दूसरे अलग अलग ब्रांड्स के लिए वही प्रोडक्ट्स वहीं पे असेंबल कर सकता है, ठीक है। वर्सेस सैमसंग अपनी फैसिलिटी में सिर्फ अपने ही प्रोडक्ट्स असेंबल करेगा। तो जो कॉस्ट एफिशिएंट वाला जो you know important thing है या जो कॉस्ट एफिशिएंट वाला जो एडवांटेज है वो सैमसंग को एज सच नहीं मिलेगा। मैं ये नहीं बोलूँ कि बिल्कुल नहीं मिलेगा, बट डिक्सन के कंपैरिजन में सैमसंग इतना कॉस्ट एफिशिएंटली मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर पाएगा जितना डिक्सन करेगा। आगे बढ़ने से पहले अगर जैसे मैंने आपके लिए ये एनालिसिस की है, रिसर्च की है, अगर आपको ये खुद से सीखना है कैसे रिसर्च की जाती है, एनालिसिस कैसे करना चाहिए, वैल्यूएशंस को कैसे देखना चाहिए, प्लस मैनेजमेंट को भी कैसे देखना चाहिए, तो क्वेस्ट बाय Finology पे हमने बहुत सारे ऐसे अलग अलग कोर्सेज डिज़ाइन किए हैं, जहाँ पर एक Value investing कोर्स भी है जहाँ पे हम ये सारा प्रोसेस सिखाते हैं, प्लस मैनेजमेंट को आपने कैसे you know जज करना चाहिए, मैनेजमेंट की हिस्ट्री कैसी देखनी चाहिए, प्रमोटर की हिस्ट्री कैसी देखनी चाहिए, मैनेजमेंट क्या वॉक द टॉक कर रहा है, ये इसके लिए भी एक अलग से डेडिकेटेड कोर्स है, that is analysing minds behind companies. तो ऐसे बहुत सारे अलग-अलग कोर्सेस हैं जो आपने ज़रूर ये कोर्सेज देखने चाहिए ताकि आपको आपकी इन्वेस्टिंग जर्नी में मदद मिले। डिस्क्रिप्शन पे मैं लिंक डाल दूंगी, आप देख सकते हैं। अब अगर हम यहाँ पर रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन देखें, सो हम क्वार्टर थ्री जो लेटेस्ट क्वार्टर है वहाँ वहीं पे देखते हैं। सो कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स जो है वो एक्चुअली यहाँ पर ऑलमोस्ट 46% इनका रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करता है पूरे बिजनेस में। जो लाइटिंग प्रोडक्ट्स है वहाँ से ऑलमोस्ट 14% का बिजनेस आता है। एंड देन जो होम अप्लायंसेस है वहाँ पे 6% का बिजनेस आता है। एंड जो मोबाइल डिवीजन है वहाँ से ऑलमोस्ट, अ, 31% का बिजनेस आता है। एंड सिक्योरिटी सिस्टम्स अगर आप देखोगे जहाँ पर डिक्सन का सिर्फ 50% शेयर है वहाँ पर 4% का बिजनेस आता है। सो, अब हम बात करते हैं कि ऐसा इस कंपनी में क्या हुआ जिसके वजह से स्टॉक प्राइस काफ़ी करेक्ट हुआ, क्योंकि अगर आप पिछले कुछ हिस्ट्री इस, इस कंपनी की देखोगे तो ये कंपनी को काफ़ी ज़्यादा premium valuation दिया गया था। सो, यहाँ पर अगर आप इनके बिजनेस segments देखोगे और जो क्वार्टर थ्री एफ वाई ट्वेंटी थ्री का जो रेवेन्यू है, अ, या जो नंबर्स है अगर वो देखोगे, सो अगर मैं सेगमेंट वाइज परफॉर्मेंस देखूँ तो ईयर ऑन ईयर यहाँ पे जो रेवेन्यू ग्रोथ रेट्स थे वो, अ, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में यहाँ पर एक्चुअली माइनस थर्टी एट परसेंट, अ, यहाँ पर एक्चुअली डी ग्रोथ हुआ है अगर मैं, अ, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करूँ। लाइटिंग में अगेन डी ग्रोथ हुई है minus thirty eight point nine percent. Home appliances यहाँ पर ग्रोथ हुई है ऑलमोस्ट 35% के आसपास। मोबाइल वाला देखोगे तो अगेन यहाँ पर माइनस टू पॉइंट सिक्स परसेंट है, that is again de growth. Security systems जो है यहाँ पर 5.1, अ, परसेंट की यहाँ पर ग्रोथ हुई है। और, अ, अगर आप यहाँ पे मार्जिन देखोगे, एबिट मार्जिन स्पेशली, तो जो इनका मोबाइल वाला सेक्शन है, जो सिक्योरिटीज़ वाला है, वहाँ पर डिक्लाइन हुआ है। अब इनका जो कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस जो है दैट इज़ एक्चुअली यहाँ पर इम्पैक्ट जो रहेगा, यहाँ पे प्रेशर कंटिन्यू में रहेगा, अ, क्योंकि यहाँ पर अगर रेवेन्यू डिक्लाइन जो हुआ है यहाँ पर वीक टीवी सेल्स की वजह से हुआ है। क्यों? एक तो वॉल्यूम डिक्लाइन हुआ है बिकॉज क्या हुआ था कि इस बारी जो दिवाली थी वो एक्चुअली जल्दी हो गई थी, तो इनके जो दिवाली वाले जो नंबर्स थे, दिवाली वाला जो ग्रोथ था वो क्वार्टर टू में आ गया। सो क्वार्टर थ्री में नॉर्मली दिवाली के नंबर्स इनके क्वार्टर थ्री में आते हैं, लेकिन क्योंकि दिवाली जल्दी आने की वजह से इनके क्वार्टर टू में दिवाली वाली पूरी सेल्स चली गई, इसके वजह से क्वार्टर थ्री वाले नंबर्स डाउन आए हैं। प्लस यहाँ पर जो एवरेज सेलिंग प्राइस है टीवीज़ की, वहाँ पर भी फॉल होने की वजह से इनके रेवेन्यू पे इम्पैक्ट हुआ। एंड यहाँ पे जो शाओमी ब्रांड है वहाँ पे वॉल्यूम्स फ्लैट रहे थे, उसके वजह से भी इनके बिजनेस को इम्पैक्ट रहा।
ऑल्सो कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स वाला जो बिजनेस है आगे भी यहाँ पर प्रेशर रह सकते हैं। अब इन रीजंस की वजह से आप देखोगे कि numbers were not as per street, इन रीजंस की वजह से यहाँ पर stock price करेक्ट हुआ। लेकिन यहाँ पर अच्छी चीज़ क्या हुई, अगर आप ओवरऑल एबिटा मार्जिन्स देखोगे वो इंक्रीज हुए हैं। क्यों? क्योंकि इनका ओडीएम से सेल बढ़ा है, ओडीएम से कंट्रीब्यूशन बढ़ा है। एंड रिमेंबर हमने बोला था ODM is a high margin product, या high margin segment basically. So ODM से इनका इंक्रीज हुआ रेवेन्यू, जिसकी वजह से मार्जिन्स वर गुड। लेकिन अब आगे क्या, अब यहाँ पर अगर आप देखोगे आगे बहुत सारी अच्छी चीज़ें इस कंपनी में होने वाली है। जैसे फॉर एग्जांपल कंपनी जो है न्यू प्रोडक्ट कैटेगरीज, जो लाइटिंग सेगमेंट है इनका, वहाँ पर कंपनी एक्सप्लोर कर रही है न्यू प्रोडक्ट कैटेगरीज। एंड यहाँ पर लाइटिंग में Dixon is actually the largest lighting ODM player in India. यहाँ पे डिक्सन ने दो नए कस्टमर्स ऐड किए हैं मोबाइल सेगमेंट में, एक डोमेस्टिक मार्केट के लिए, दूसरा डोमेस्टिक एंड एक्सपोर्ट्स के लिए। यहाँ पर ये भी बोला जा रहा है कि गवर्नमेंट की रिवाइज्ड पीएलआई स्कीम्स आएगी for laptops, tablets and IT hardware. Dixon actually उसमें पार्टिसिपेट करेगा। प्लस यहाँ पर आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि डिक्सन जो पीएलआई स्कीम्स हैं उससे डिक्सन को काफ़ी फ़ायदा होता है। प्लस यहाँ पर जो मोटोरोला वाला जो वॉल्यूम्स था वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर देखने को मिला, जिसके वजह से इम्पैक्ट हुआ मोबाइल वाले सेगमेंट में, जो कि आगे जाके यहाँ पर ग्रोथ एक्सपेक्टेड है। अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ये है कि जो पीएलआई का जो बेनिफिट है वो actually Q three F Y twenty three में डिक्सन ने बुक किया ऑलमोस्ट 80 टू 90 मिलियन मिलियन के आसपास। यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि कंपनी ने एक्चुअली अपना गाइडेंस को कट किया है, ठीक है। सो कंपनी इज एक्सपेक्टिंग कि एफ वाई ट्वेंटी थ्री में ऑलमोस्ट 12,500 करोड़ के आसपास इनको रेवेन्यू मिलेगा, जबकि अगर आप पिछले कुछ क्वार्टर्स के you know management commentary सुनोगे तो वहाँ पर गाइडेंस ज़्यादा दी गई थी, लेकिन यहाँ पर प्रेशर, बिजनेस में प्रेशर होने की वजह से, यहाँ पे गाइडेंस कट होने की वजह से मार्केट ने इस कंपनी के share price को करेक्ट किया है। अभी भी डिक्सन का ये बोलना है कि एफ वाई ट्वेंटी फोर में ऑलमोस्ट ये ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ के आसपास बिजनेस करेंगे, रेवेन्यू की बात चल रही है। अब यहाँ पर द पॉइंट इज, अब हम valuation में तो देखेंगे, लेकिन यहाँ पर इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इस बिजनेस के मार्जिन्स बहुत कम है, वेफर थिन मार्जिन्स, ठीक है। प्लस ये बिजनेस का अगर आप हिस्ट्री देखोगे, Financials की अगर मैं बात करूं, अगेन हम थोड़ा Financials में देखते हैं, तो यहाँ पर आप इनकी प्रॉफिट ग्रोथ देखिए, पहले तो सेल्स ग्रोथ देखिए फाइव इयर्स की thirty four percent, three years की fifty three percent, then profit growth अगर आप देखोगे फाइव इयर्स की थर्टी टू परसेंट, थ्री इयर्स की फोर्टी फोर परसेंट। तो यहाँ पर जो प्रॉफिट ग्रोथ या सेल्स ग्रोथ रही है वो बहुत ज़्यादा रही है, अच्छी रही है, उसके हिसाब से कंपनी को premium valuation हमेशा दिया गया था। लेकिन अभी अगर आप देखोगे, क्योंकि गाइडेंस कट होने की वजह से यहाँ पर मार्केट को ये चीज़ अच्छी नहीं लगी, एंड क्योंकि मार्केट ने उनको you know thirty five thirty six percent की ग्रोथ के हिसाब से valuation दिया गया था, लेकिन अब वैसी ग्रोथ दिख नहीं रही है, इसके वजह से मार्केट ने इनके share price को करेक्ट किया है। हालांकि अभी भी अगर आप देखोगे ये बिजनेस में 25% के आसपास growth is expected, which is actually good thing. 25% is not bad, लेकिन डिक्सन के हिस्ट्री देखते हुए मार्केट को ये 25% अच्छा नहीं लगा, बिकॉज डिक्सन हमेशा 35-40% के आसपास यहाँ पर रेवेन्यू ग्रोथ दिखाते आया है, लेकिन अभी वो 25% के आसपास शायद you know, uh, revenue growth दिखाए, you know, for, for short term. तो ऐसे केस में जहाँ 40% के हिसाब से आपको एक valuation दिया गया था, अब वो ग्रोथ 25% के आसपास होने जा रही है, तो इसके वजह से मार्केट डजेंट लाइक दिस। तो इसकी वजह से 25% के हिसाब से मार्केट ने उसकी valuation को करेक्ट किया है। So this is actually the reason कि मार्केट जब आपको एकदम premium valuation देता है और अगर आप उनके हिसाब से मार्केट की एक्सपेक्टेशन से अर्निंग्स नहीं लेके आते हो तो market will actually punish you for that. So Dixon के केस में भी ऐसा ही हुआ है। एक तो वेफर थिन मार्जिन्स, उसके वजह से भी मार्केट ने इसको और करेक्शन दिया फॉर प्राइस। सो, अगर मैं रिस्क की बात करूं तो सबसे पहला रिस्क अगेन जो सारी कंपनीज को है, जो रॉ मटेरियल प्राइस प्रेशर हमने देखा, अगेन वो इस कंपनी पे भी अफेक्ट हुआ है, इवन रिसेंट नंबर्स में भी। ऑल्सो यहाँ पर जैसे मैंने कहा कि इस कंपनी को एज सच प्राइसिंग पावर नहीं है, सो यहाँ पर लैग होता है to pass on that raw material price increase to the brands. Second reason ये है कि this company is dependent on end user industry, तो कंज्यूमर अप्लायंसेस हो गया या लाइटिंग प्रोडक्ट्स हो गए, ये सब, तो वहाँ पर अगर स्लो डाउन आता है तो इस कंपनी को अफेक्ट होगा। अब अगर मैं वैल्यूएशंस की बात करूँ, सो अगेन यहाँ पर, अ, मुझे लगता है कि जैसे मैंने जो ये नंबर्स लिए हैं, मैंने यहाँ पर सिर्फ 25% ही ग्रोथ ली है। अ, सो हालांकि कंपनी के हिसाब से एफ वाई ट्वेंटी फोर तक के आसपास उनके 20,000 करोड़ के आसपास बिजनेस हो जाना चाहिए, but I would like to take that, uh, with a pinch of salt, क्योंकि यहाँ पर जो प्रीवियसली गाइडेंस दिए गए थे वहाँ तो कंपनी वो गाइडेंस को कंपनी, कंपनी ने पूरा नहीं किया, उल्टा गाइडेंस कट हुआ है। सो, ऐसे केस में मैं यहाँ पर सिर्फ 25% के आसपास ही ग्रोथ, uh, एक्सपेक्ट कर रही हूँ। ऑल्सो यहाँ पर ये भी इम्पॉर्टेंट है कि शॉर्ट टर्म में ना यहाँ पर प्राइस करेक्शंस और हो सकते हैं, तो आप अपनी रिसर्च ज़रूर कीजिएगा एंड मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको ये एनालिसिस कैसा लगा, प्लस आपके पास डिक्सन है कि नहीं एंड आप इस कंपनी को कैसे देखते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।